आहे शेहन शाह गुर्गो बिंद सिंग हक हक अंदेस गुर्गो बिंद सिंग बादिशा दर्वेश गुर्गो बिंद सिंग हक हक अंदेस गुर्गो बिंद सिंग बादिशा दर्वेश गुर्गो बिंद सिंग परम सनमानी योग जुग अटल चवर शतर तक दे मालिक तन तन आद साहिव श्री गुरू गुरंत साहिव महराजी दी पावन पवित्र हाजूरी अंदर जुड बैठे सर्वत्र माई पाई बहुत वड़ें पागावाले हो जो साहिव एक कमाल सर्वंस दर्नी बादिशा दर्वेश सत्गुरू तन तन सत्गुरू गुरू गो बिंद सिंग साहिव सचे पाध्षय जियां दी चर्ण शोप्रापत इस पावन पवित्र स्थान गुर्द्वारा चर्ण कमल साहिव विखे बड़े ही सहज प्यार और शिद्द देनाड हाजरियां पर के लाहे प्रापत करन्दा सफल यतन कर रहे हो अजसा संगत ओ दिन है जिस दिन दुनी दा पाध्षय वाली दो जहान अम्रत के दाते कलगी तर दश्मेश पिता सद्गुरु गुरु गोवन सिंग महराई सचे पाध्षय जी अपने परवार दे विशोडे तों बाद दो पुत्रांदी शहादत दा सल अपने सिन्ने वेचले के सपावन तर्थी ते पहुंचे हन और उस अकाल पर खरब नड़ सुर्थ जोड़ के एक में कोके सद्गुरु सचे पाध्षय जी जो हाल बियान कर दे हन एक बड़ी कमाल दी गल होई दुनिया में कोई भी बंदा अपना आपगवा के दुज्जे दा पला नहीं मंग सकता पर कल गी तर दश्मेश पिता सद्गुरु श्री गुरु गोबन सिंग महराज अपना परवार बिच्छड गया है दो जुआन पुत्ता निया लशें कुलों हजूर लंग के आये ने फिर भी एस पावन कोई तर तर्थी ते बैके हजूर रबनल सुर्थ जोड के एक कोई चीज मंग देने सुखी वसे मोरो परवारा केंदेने प्यारे पाही देया सिंग जी ने कुलों बैके सुनया ना तब पाथषे कोई पंगती मंग रहे ने सुखी वसे मोरो परवारा सुखी वसै मूरो परवारा तंदेह सिंग जी दी तहा निकल गई अक्खां परके केंदने दातेया केड़े परवार दी सुख मंग दै पाथशा तेरा बचया की है परवार तेरा विच्छड गया है दो शोटे सहव जद्दे तहन माता गुजर का और जीदा कोई पता नहीं पाथशा तेरे मेला दी कोई ख़बर नहीं और दो जोहान पुत तुँ अपनी अक्खां दे समने शहीद करवा के है हे गुरु गोविन से महराय तेरा बचया कोण है किड़े परवार दी सुख मंग देओ महराय तेरा परवार केड़ा बचया है कलगी तरपाथशा ने मिठा जया मुस्करा के कैसी दहा सिंग ए पुत्तर मेरा परवार नहीं मैं पता किस परवार दी सुख मंग देओ महराय जी किस परवार दी हजूर के इंदे सुखी वसे मूरो परवारा सेवक सिख सब्बै करतारा मैं अपने सेवक सिखांदा पला ते परवार्दी सुख मंगरे है सास संगत अपने पुत करवान करके सड़ी सुख मंगर वाला अज जो दाता इस पावन तरती ते अज दे दिन हजूर पुंचे ने तुसी पावना नर एद दिन मना रहे हो बहुत ही पहार दे नर टाड़ी सिंगा पासो कलगी तर पादशे दे शोटे फरजन सह्व जादे यांदा इते हास सुने है आओ हुन अपो अपनी सुर्थ शिर्गुरु गोवन से महराज जीयां ने चरना में जोड़िये कोई भी रसन बंजी न रवे मन्चत एकगर करके हाजरी लाओ असीस बख्षो दुमे हथ जोड के गज के अखो जी वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की फत्ह गज के अख्यक करो वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की फत्ह कलगी तर दशमेश पता सथ गुरु श्री गुरु गोवन से महराज जीयां दी बड़े आई दुनियां दे दुज्जे तर्मान दे विद्वन्दा ने किती है एक मुसल्मान विद्वान जिन इमान दा पक्ए है उने श्री गुरु गोवन से महराज पात्शय दे जीवन विज्जों दो कितबां लिखके पंथ्रों पेंट की तियां ज़ों गुरु गोवन से महराज दी गल चले गी सका चमकौूर दी गल चले गी जा सका सरहंद दी गल इतिहास वे चाये गी उदो उस विद्वान नो कोई भी बंदा कोट करन तो रह नी सकता उने बड़ी इमानदारी नल और कितबा लिखियाने एक कितावदा नहामे गंजे शहीदा दूसरी कितावदा नहामे शहीदा ने वफा उन्नी सो तेरां बिच्चों ने दू में कितावदा लिखके पंतनों पेंट कितियाने इमान दा पका उन्सलमान शिरी गुरु गोविन से महराज कल गी तर पाथशादी वडियाई कर दे और नाड दुनिया दे लुका नू नसियत दे के कें ऐ दुनिया दे लुको सारे दे तर्म चंगे ने सब दे गुरु चंगे ने पर दिलों साफ होके इनसाफ करे ओ जिदन कुल दुनिया दा इतिहास एक पासे रखोंगे ते शिरी गुरु गोविन से महराज जियां दा बताली साल दा जीवन इतिहास एक पासे रखोंगे बरबर भे के दिलों साफ होके इनसाफ करे ओ एक वर तुलन करके विखे ओ ओके इन्दा दिलों साफ होके कोई इनसाफ करे मेरा जकीन यह विशवाश है उदन हर बंदे दी जबान ते कोई गल होएगी वह गुरू गो बिंद सिंग तेरे ब्रबर कोई नहीं हो सकता एक घल एक मुसल्मान लिख दे इनसाफ करे जी में जमनना तो जकी है ओके इन्दा दिलों इनसाफ करे ओ ते साफ हो के इनसाफ करे ओ इना के ओ सड़ा गुरू बड़े जी सड़ा तर्म चंगा जी सब्द तर्म चंगे ने सब्द गुरू चंगे ने पर एक वर कुल दुनिया दे टेहास नल गुरू गोबिंद से महराइद देहास मिलके विक्यो दिलों साफ हो के इनसाफ करे ओ ते विश्वाश है इनसाफ करे जी में जमनना तो जकी है कह देंगे के गुरु गोबिन का सनी ही नहीं है करतार की सोगंद नान की कस्म है जितनी भी करूं तारिफ गुरु गोबिन की वो कम है हरजंद मेरे हातों में पर जोर कलम है सत्गर के लिखों वसफ, कहां तब में रक्म है अगली गलो लिख दाए एक आंक से क्या बुल बुल श बहर को देखे एक आखिनल कोई बंदा सुमंदर ने वेख सकता कंडा विखे गा, विचलिया लेरा विखे गा, जहां परार विखे गा एक आखिनल सुमंदर विखे नहीं जा सकता ते लए यार खा जोकी लख दाओ एक जनम बेच गरू बंशंग दी वडियाई नी किती जा सकती लख खा जनम में सुमदर दिया लेरा दी तरह लमा तामी गरू को बंशंग महराइडी वडियाई नी पूरी हो सकती हर जंद मेरे हाथों में पर जोर कलम है सतकुर के लिखूं वसफ कहां ताबे रकम है एक आंक से क्या बुलबुला बहर को देखे साहिल को मंजधार को जनलहर को देखे जिडियों ने अगलियां दो पंग्तियां लिखियां सासंगत और दो पंग्तियां दोनों मुल बहुत वड़ा चुकोना पे उस मुसलमान नो इसलाम बे चों खार्ज कर देता गया उस मुसलमान नो इमाम साफी अब्दुला की देने जे तेनु इसलाम चों खार्ज कर देता अल्ला यार खां जो की जे इसलाम चों खार्ज कोई मुसल्मान मर जाए उनू जन्न तन्सीब नहीं हुन दी उनू हजरत मुहमद सही दी गोदनी मिल दी तेनू इस गल्दा डर नहीं के जे तेनू इस लाम चो खार्ड कर देता तेनू जन्न वे टोनी मिलेगी ओ मुसल्मान दा किना विश्वाश होएगा गुरु गोविन से महराज ते उने जवाब देता किना माम साथ जिस देंदी में चमकार दी तरती ते जाके शहीदा दी खाग चोके अपने मते नू लाई है उदन दा एक गल मेंनू महसूस होई है इंज लगदे है जे में ओस देंदा मेंनू गुरु गोविन से महराज ने अपने चरनाच थां देती हो वे ते जे नू गुरु गोविन से महराज चरनाच थां देती हो वे ते जे नू गुरु गोविन से महराज चरनाच थां देती हो वे कि हमें किताबां खार्ज नहीं कर सकते फिर उन्हों सा संगत जिन्दगी देस तारा ठारा वरे उन्हों मदरसें बेच रोक देता गया उदेनल हुका पानी बंद कर देता गया इसलाम बिच्चों खार्ज रख्या मैं कई वर इलाईवतों बेंती कई इसलाम बाले लोक बड़े पकेते कटड़ने जिन्हों इसलाम बिच्चों मुस्लमान खार्ज करदन उन्हों सका प्रहावी ओदना रोटी बेटी हुके पानी दी सांज नी रखरा साठे विच्चे कमजोरी है सा संगत जे किसे नो अकाल तक है साथ नो शेक दिता जाए माफ करे उसी अपने मतलमान दे मुथाज अईने हो गए उन्हों दूजे दरवाजे जाके फिर मिल दे रहने या किड़ा पता लगना किसे सा संगत इस गलू इसलाम बेच लोक बड़े पके जेनू खार्ज करता उन्हों सका परावी बलॉंदा नै अल्लह यार खान जोगी एकल्ला पह गया ना उन्हों करतों बार कोई बलॉंदा है ना किसे मदरस से ना किसे मसीत वे सद्या जन्दा है सकाप परहा पेना वी हो दे तो बख हो गई है ओ बंदा सासंगत कला रह गया पर उने कोई जवाब देता है माम साब तो नू लग दे अल्ला यार खां जो की कला रह गया मैं एकला नहीं जिस दिन दी चमकार दी खाग जो के मत्य नू लाई है एन लग दे गुरू गोवें सिंग जी ने अपने चरना जथां देती हो वे ते जिन उन गुरू गोवें से माहराज चरना जथां दे देन ओ दुनिया वे जिक कला होए नी सकता सासंगत बड़ा बड़ा विश्वाश है उता फिर इमाम ने उनू एक गल कई इसलाम ने एक फैंसला पंच काजियां ने अमामा कठे होके किते हैं उना विचाहर किती एड़ा वड़ा विदवाश गमोना नी चाहिए था अर्भी वार्सी ना आलम फाजल विदवाश कौमा विदवाश विदवाश पंजाब जाशाल दी करनी मेन तूं बाद कौमा विदवाश विदवाश पंजाए ने साहस संगत माफ करेओ सनु विदवाश ना समझ लेओ इतनों दो चार दस कताबां पढ़ी हैं तुसीं भी पढ़के सुना सकते सुनके पढ़के कोई भी सुना सकते बेदबता बहुत दूर दी गल है जिना कौमा विज कोई विदवान पैदा हुन दे ओ पंजाब पंजाब साल दी मेनत तों बाद कौम विदवान पैदा हुन दे सिख कौम 15-16 साल गुजर गए आज तक गयानी सांसेंग मस्कीन साफ वरका बदल तो सी कौम विज पैदा नहीं कर सके इननी गहरी फिलास्पी सास संगत माफ करे ओ ओ इमाम ने कठे होके पंज काजियां ने मिलके फैंसला की कहीं दे इड़ विदवान को उना नहीं चाहिए इनों वापस अपने तारंबच लेना चाहिए विदवान कोमा विचे बड़ी मुशकल ना बन देने उना कर जाके उनों किया अल्ला जहार खाँ जोकी तेनों वापस लेने पर शर्त एक है दो कितबां खार्ज नहीं करनी है ते ना कर दो लेना कट दे इनने विची तेनों वापस लेने वो दो पंग्तियां पदा केड़ी है सन वो दा मुल बहुत वड़ा चिकोना पे है वो दो लेना ना कटंडी बजाए अल्ला जहार खाँ जो की पूरी उमर इसलाम बिचों खार जरे है उनों बापस इसलाम बिचनी ले वो दो पंग्तियां सन हाशा किसी मुर्षद में ऐसा असियार नहीं है किसी पीर में ऐसा जिनहार नहीं है इदा अर्थ सियो दुनिया दे लोकों गुरू गोबिन सिंग महराज वर का दुनिया बेच ऐसा कोई पीर नहीं जिने अपने सिखानों इना प्यार कीता है किसे पीर ने अपने मुरीद नो इना प्यार नी किता जिनना गुरू गोवेंसंग महराई ने अपने सिखानों प्यार किता है गुरू गोवेंसंग महराई दे बरबर कोई पीर नी हो सकता ऐसा कोई पीर नहीं जिनने अपने मुरीद नो इना प्यार किता हो बे जिन्ना पिहार गुरू गोबेंसिंग महराज ने अपने सिखानों की ते हाशा किसी मुर्षद में ऐसा असियार नहीं है किसी पीर में ऐसा जनहार नहीं है और सासंगत एदा परतक परमान विखेो अपन किये एमेनी ओ गुरू दी वड़ियाई कर रहे उन्हें जीवान नेड़ें होके महसूस किते है एक तुसी दर्शन होर करे हो जदों चमकार से जाओंगे न गुर्दवरा सेवदी वड़ी फसील उते एक मुटे अक्राम बेच लेन लिखी होई है ओ पंग्तियां किसे सिख विदवांदियां लिखी हो या नही ओ किसे सिख कवी दियां लिखी हो या नही गुर्दवरा चमकार सेवदी वड़ी फसील होते मुटे अक्राम बेच एक पंग्तियां लिखी है ओ बड़ी एमानदरी न लिख दे ओ के इनव में महसूस किते हिंदोस्तान बेच यात्रा वास्ते एको एक तीरत है वस एक ही तीरत है हिंद में यत्रा के लिए जहां कटाए बापने बच्चे खोदा के लिए सासंगत यो पता क्यों लिख रहे है वड़े वड़े ताकतवर शक्तिशाली लोक दुनिया वेच अपनिया पजामाना लोहा मना के हटेने मेरे वे ताकत बढ़ी है मदने जंग वे चाजन दुश्मन पजी जान दे सन सिकंदर पूर्स वर गया दी ताकत दुनिया वेच मैना रख दी है पर सासंगत तिक गल याद रखे हो बंदा किन्नावी ताकत वर शक्तिशाली हो बे अखीर अपने पुटां दे मौविच बंदा कमजोर पह जान दे वड़े वड़े योदे पुटां दे मौविच कमजोर हो गए मैं थोड़े दन पहला ही माँ पाहर्दा आखरी एपिसोड पढ़ दे असी उद्वे सासंगत दौपर दे अवतार श्री कृशन ने किते है वो वक्री गल्ले अन जानते पुलड लोग अजवी गुरू गरंसे माहराजी व्यद्वी करना चांदे ने पर माफ करे हो सूर्ज नो कोई बंदा मेला नी कर सकता सूर्ज वल कोई चिकर सुटे अखीरो दे उत्ते पहिंदे ये तन गुरू गरंसे माहराज ओ सूर्ज ने जेदी चमक पूरे संसार दे अंदर लोका नो रोशनी मिल दी इदे विच्चों राम दी आवाज आएगी सब बें कट राम बोले रमा बोले राम बोले राम बिना को बोले रे इदे विच्चों गोवन दी आवाज आएगी गोवन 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 संग नाम देओ मन लीना आठ दहम को शीपरो होयो लाखीना इदे च्चों आवाज आएगी अबल अल्ला नूर उपाया कुदरत के सब बंदे एक नूर ते सब जगों पजया कौण पले को मन दे इदे विच्चों अवाज आएगी ऐसी लाल तुझ बन कौण करे गरीब नौज गुसन्या मेरा मत है शतर तरे खैर सासंगत इत्यान विच रखे हो शिरी गुरु गोवन से महराईदी वड़ियाईओ क्यों कर रहने एनी दुनियां विच जे संसारी तोर ते बल शाली शक्ती शाली अवतारी पुर्षवे को वड़े वड़े स्तर्ती ते शक्ती शाली लोग पैदा हुए पर पुत्तां दे मो विच कमजोर पह गए माँ पहर दे उस आखरी एपिसोड विच मैं पढ़ दे आसे क्रिशन दुआपर दे अवतार ने जे दन शिरी क्रिशन दा अपना पुत्तर दुआर का दी रखे आले मरन लगा ओदन दुआपर दे अवतार दी अख़्ां विच भी हंजू सान ओ भी विराग नल रोके कहिं दा है बेटा दुआर का नू बचाओं ले तुँ अपना शिरीर बलीदान दे रहे एक प्यो अपनिया अख़्ा नल पुत्त मरदा नी वेख सकदा दुआपर दे अवतार शिरी क्रिशन ने भी मूँ परा कर लिया सा संगत एक तान शिरी गुरु गोवन से महराज जिड़े अपनिया अख़्ां दे सामने पुत्षी हिन दे वेख दे रहे पुत्रां दे सिन्ने वेच बर्शियां बजदिया रहे मेरा कल्गियां बाला उच्ची वाज वेच जिकरे शड़दा दे इस सिर्फ शिरी गुरु गोवन से महराज दे इससे आए आप पानी कले कह रहे है माफ करे ओ एना कोई समझे जी गुरु गोवन सेंग सिखा दे गुरु ने ताम वड़याई कर दे इस तर्फी ते के हिंदू विदवान होया है जेने शिरी गुरु गोवन से महराजी वड़याई वेच एक कताब लिखी है लाला दौलतरा आरिया उने अर्दू वेच कताब लिखी तर्जमा पजबी जमल दे उने कताब दा नाम रखे आ सुभान उमरी गुरु गोवन सेंग शिरी गुरु गोवन सेंग महराज नूवी ओ महा बली गुरु गोवन सेंग लिख दे क्यों पुत्ता नू अख्खां दे समने शिहीद हों देयां वेख केवी कल की तर पाद्शा ने अख्खां परा नी कितीयां हजूर दीयां अख्खां वेच हंजू नी आए सास संगत एक बिंती समझेओ केना सौख है के पाना पर पाना जदो सरते पेंदा मनेना बहुत होख है मैंक दिन लाइव तो जिकर कीता है कि बहुत बड़ा पैल बान हुए है उदियां पुजामा जबल बड़ा सी जदो किसे मल लग खाड़े वे जानदा सी दो दो कुएंटल दे बंदे चुक्के तोल देंदा सी जदो दा नाम अनौ सुन्दा सी वड़े वड़े पैल माना खाड़ा शाड़ जानदे सी एदेन अलकोल नी करनी क्यों ए बंदा बालशाली बहुत है सासंगा जिड़ा दो दो कोईंटल दे बंदे चुके तोल देंदा सी एक वक्त आया ओदा नौजवान पुत्तर गुजर गया एना ताकतवर पहल बंदा भी अंदरों खोकला हो गया ओजदों पोतनी अर्थी नू मुड़ा देंदी वारी आई एक बज़र्ग ने किया पहल बंदा एक पासे पोतनी अर्थी नू मुड़ा दे जदों ओपोतनी अर्थी नू मुड़ा देंदी लगा ओदे कुलों सतर असी किलो दी लाशना चुकी गई पिछ्यों बज़र्ग ने मुड़े ते हाथ तरके किया पहल बन्दा की हो गए वे दो दो कुवंटल दे बन्दे चुक देंदा सी आज सतर असी किलो दी लाश नी चुकी यंदी आज तेरा बल किदर चला गया पहल बन्दी तहा निकल गई तहा मार के रो के केंदे बज़र्गा दो दो कुवंटल अखाड़ियां पे जो बजन चुकना सुक है पर पुत्ता दियां लश चुकनियां बहुत हो किया दे सास संगत एक शिरी गुरु गोवन से महराज ने आज कल की तर पाथशा दे चमकौर दी गड़ी तो सब को जक्कान अल विखे है जदो पाथशा दे वड़े सहब जादे बाबा अजीज सिंग मैदान वे चाहे न सिक्विदवान लिख देने अठारा साल दी उमर है शरीर दा परमा जुस है दाड़ी उत्री होई है पुझा हमाच बल ले जदो मदन ने जंग अंदर बाबा अजीज सिंग आए एक वर तरकान उप लिखा पे गया शायद गुरू गोबिन सिंग मैदान वे चाह गए एन्नी फुर्ती नाल बाबा अजीज सिंग लड़े सेंकडे तरकान दे आहू लादे मुल्कई या फोज दे टेर लोंदे चले गए ओतां कुझ कड़ियां तो बाद पता लगए गुरू गोबिन सिंग माहराज नहीं एक गुरू गोबिन सिंग दा वड़ा फरजंद बाबा अजीज सिंग दुश्मन ने के रह पाले सास संगत के रह पाके दूरों निजेयां दा बार कीता पथे विच्चों तीर मुक गए कोडे तो निजेयां दा बार करके सुटलिया बस तर्ती ते डिगे पहे उते लगा तार बर्शियां दे बार हुंदे रह इतिहास कें दे एक औरंग जेव दे मुके दे उसवास खबरी ने लिखे है जेडियों ने खबर औरंग जेव नो देती उने कहा पर शिरी गुरु गोवन से महराज कच्ची गड़ी चौंजकारे शाड़ दे रहे दोश्मन ने गुरु गोवन से महराज दा पूरा गुसा सेव जादा बाबा अजीज सेंग पे कड़े है ओ तो बाद इतिहास कहिंदा है चौदान साल दी उमर है बाबा जुजहार सिंग जी दी तुसी पता माले बेटे हो नजर महरे हो अपने परवाराँ चौदान साल दा बच्चा किड़ा कुहंदा है बाबा जुजहार सिंग चौदान साल दी उमर है पता श्री गुरी गोवं से महराई तो आगिया मंगी हदूर ने शाबाश कहा के किया साद साद Shabash ओ बापा जुजःहार सिंग नो हदूर ने किया बेटा जुजःहार सिंग तूं अपने पता दा सी सा ज़ हो उचा कर लड़ा तुम अपने पिता दी शान होर वदाई है मदन ने जंग वे चले है और जिड़े सवेर तो गएने बापस मुड़े नहीं जिड़ा जंद है और शहादत दा जाम बिंद है पुत्तर शहीद तुम होने है पर शहीद होके मेरिया नजरा विज परवान नहीं सबसे खहरां ने महराज शहीद होके परवान कियो नहीं कल गी तरपाथशा ने पिपर थोड़ा वरीक कर देता हाजोर कि हिंदिने बाबा जुजहार सिंग नो बेटा जुजहार सिंग बेटा जे तुम मैदान बेज जहा के गुरू गविन सिंग दी नजर बिच परवान जाड़ने फिर एककल याद रखें अपने वड़े वीरे आजीद सिंगतों अगे जाके डिगई जे पिछे डिगवे गुरु गोविन सिंग दी नजर बिच फेल हो जाए किन्नी फुर्ती गुरु गोविन सिंग महराज ने बल पर रहा अपने पुतर दे रहा ए जोश पर रहा शिरी गुरु गोविन सिंग महराज मदन ने जंग अंदर एक को टीचा में थे बस में दोशमन दे आहू लोंदे उत्थे तक पहुंच दे जित थे वड़े पराता बाबा अजीज सिंग शेहीद होए शिरी गुरु गोविन सिंग महराज रीजिनल वेख दे रहे कल की तर दशमेश पिता ने मदन बेच कोई तीर भी चलाहे ने रा मनदा गया बाबा जुजहार सिंग मदन ने जंग अंदर जूज दे रहे दो में पासे दो दो सिख नाल तूर दे रहे सा संगत एक एक करके चारे सिंग शहीद हो गए अखीर बाबा जुजहार सिंग दुश्मन दे आहू लोंदियां ओ हंदे पहुंच गया जित थे बाबा अजीज सिंग जी दी लाश पेई सी बाबा जुजहार सिंग उत्थों दस कदम अगे टप गए कल गी तर पाथशा ने जिकारा शट्या मेरा पुत्तरा जी शहादत वज़ पास हो गया है शिरी गुरु गोवन से महराज नजरां पर के खोश उन दे रहे ना पाथशा दे चेरे ते कोई उदासी सी ना मत्थे ते कोई शिकवा शिकन सी ना कल गी तर पाथशा दे या क्खांवेच कोई नमी कोई हंजू सी पाथशा उसे तरह वेक के खोश हो जिकारा शट्या गुरु दे सिखां दे अंदरों दिल निकल गए दात्या दो बचे संतू ओवी कुर्बान कर दिते होन ग्यारां सिख कल गी तर पाथशा कोल रह गए यतिहास केंदे उना आपस वेज फैंसला किता गुरु नू इस तरतीते शहीद होन तो रुकना पै एन्ने नू सूर्ज डुबन ते आगया कल गी तर पाथशा शिर गुरु गोवन से महराज मैदान वे जहन दी त्यारी कर रह सन एन्ने नू समापती दा बिगल वजे सास संगत तनु गुरु कल गी तर पाथशा जमें चमकौर दी तर ती ते सूर्ज डुबया हजूर जंग मुकन ते चौंकड़ा मार के बे गए पाथशा ने वाज देके किया प्यारे पाई दया सिंग पाई मान सिंग आओ भी रहरास्दा टेम हो गया अपना रहरास्दा पाथ़ करिए वा कलगिया मालिया एथ़ सनु सुख वेच भी नितने पुल जन दे तु एड़े वड़े सल वेच भी नंकार दी उस्तद कर दे तन श्री गुरु गोवन सिंग महराज दो पुतां दी शहादत तों बाद भी चुंकडा मार के चंकार दी गड़ी विच रहरास्दा पाथ़ कीते रब्दा शुकर मनों देया तम ही कह रहे सन तित सरवल ले पही ले निमसा पानी पावक तिने किया पंकज मोपग नहीं चाल ले हम देखाते हैं डूबी ले मन एकनचेत समूड मना हर विसरत तेरे गुन गलिया तन श्री गुरु गोवन सिंग महराज जिवें पाथशा ने सोदा रहरास्दा पाथ समाबद कीता एनी पंकडी पड़ी तरस पया महरामत होई पंज श्री गुरु गोवन सिंग महराज ने पंजा के हत जोड़के सीच चुका है आसा संग जड़ी रात कल गुजरी है कल गी तर पाथशा ने अद्धी रात नो चमकोर दी गड़ी शटन लगए हैं पैरां बेचों जोड़ा ला देता किते मेरा जोड़े वड़ा पैर मेरे किसे सिख दे किसां उते ना रख जावे किसे शहीदी शहादत उते मेर ना लग जए पाथशा ने जोड़ा उता रहा सीच तों कल गी लाई कोड़ा पंथनों दे देता तानिश श्री गुरु गोवन से महराज खाली एक कमर कसे वे शम्शीर लेके चमकौर दी गड़ी तों चले नाल पाथशा दे तिन सिख मिशलना चुकियाने मगर मगर तुर पे जगदी होई मिशाल लेके हमेरे विच गए कतल गड़ साब तों थोड़ी सास संगत चार पंसो गज़ उते तुसी होंदे ओ दर्शन कर दे ओ जित्थे पाथशा ने खलो के उच्ची अवाज वे तिन वर ताड़ी मार के क्या पीरे हिंद में रबद पीरे हिंद में रबद ओए सिखांदा गुरु जा रहे जे द वेच हिम्मत है रोक लाओ ए ना के हो गुरु को बिन सिंग राद दे हनेरे वे तुरु गया पाथशा ने तेन वर ताड़ी मार के वाज दिती एक दम दुश्मन दी फाज बेच हला हलू माच गई सब उठके तुरु के कदम जुजन लगए सास संगत रिंदे होई अठ गुरु दे सिक मेदन ने जंग नददी रात नो उत्तराए कमसान दी जंग होई कल गी तर पाथशा पंतदा हुकमन के तुरु पे हजारां तुरु कन्ना फोज आपस वे तुर्क लड़ लड़ के वट तुको के मरदे रहे श्री गुरु गोवन सिंग महराज मैदान बिचों लंग रहे संग जल्दी मिशाल दे नाल रोशनी करके प्यारे देया सिंग दी कोई नजर सी जित्थे गुरु गोवन सिंग दे लाल शिहिद होई ने दुम्मा सैब जादियां दा एक वर चेरा गुरु गोवन से महराज जरूर कोड़े जन्दे जन्दे अपने पुताना मोख़ता वेखलें हर बंदा चौन्दे के आखरी वर किसे दा मुझरूर अपने दा विख्या जावे अज श्री गुरु गोवन से महराज कलगी तरपाद्शागे ने जिमें पहरे दया सिंग ने मिशाल दी लो किती सेव जह दा बाबा अजीज सिंग दा चेरा नजर आया गलतों लेके पेट तक बर्शियन अल बिन्या पे अश्रीर सब तों वद लहू बाबा अजीज सिंग दा खून शहीदा दी उस तरती ते डुले सब तों वद लहू बाबा अजीज सिंग दे शरीर दा डुले सरीर चाक कर देता सासंगत सिक्व दवान लिख देने शती तों लेके पेट तक तन गुरु गोवन से महराज दे उस लख दे जिगर फरजंद बाबा अजीज सिंग दे सासंगत शरीर दियां बोटियां बोटियां कर दियां चेरा पहचाने आँ कोल होके प्यारे देया सिंग ने रोशनी करके कहा दाता एक वर अपने पुता ना मूता वेक जाओ हे गुरु गोवन से महराज लंगता इंज चले ओ जे में कुछ होया ही ना हो दे ही रहा वर गे पुत गवाच चले है एक वर चेरा ता वेक जाओ शरी गुरु गोवन से महराज ने नजर परके अपने दुमा पुता ना चेरा वेक जाओ शोटी चौदा साल दी उमर बाबा जुजहार सिंग दा मुक ने हारया पाथशा तुरन लगए केंदे ने देया सिंग वेक ता सही गुरु को बिन सिंग दिया अक्खां वेच हंजूता नहीं आए देया सिंग दी ता निकल गई केल गदाता पिता होन दे को फर्ज जरूर नवाके जाए हो माराज जे पुत दे रही दे यहां प्योग उजर जाए पुत्तर कफन पहुंदे ने ते जे प्योग दे रही दे यहां पुत्त चला जाए फिर प्योग दा फर्ज जाए ओ मूझ रूट टाक दाए माराज कफण पाके जाएो मैं तुम आला कोल के बिन्ने दो टोटे करके पुतां दा मुँ टाक जाओ कदे तेरे पुतां को पश्मीन ने दिया पशकां पशारतों ओ दिया सन कदे लहौर दे सिख जरीदार पशकां ले ओ दे सन अज तेरे पुतां निया लश्मीन बिना कपड़े तो पहिया ने दाते आँ दो टोटे करके कफण पा जा शिरी गुरु गोवन से महराज नू प्यारे देया सिंग ने जदों के आपाथशा मू टक जो कफण पा जो हजूर दो कदम अगां तो रुपै ते पिछियों प्यारे देया सिंग ने जड़ी गल कई तो किसे भी प्योदे दिल ते टक पा सकती सी किसे भी प्योदे दिल नू हला सकती सी प्यारे देया सिंग ने क्या दीन दुनी दे पाथशा तो ते दीन दुनी दा ओदाता है ओजे दे दर वेच कंगाल ओंदे ने ते राजे बणके जंदे ने तेरे पुतरां कोल पश्मीन ने ते जरी निया पशाका थाँ अज बिना कफणा तो लशाम पैया ने गरीव तों गरीव बंदा भी हो वे दातेया ओदे पुतन भी कफण नसीब हो जाते इस तर्थी ते गरीब तों गरीब लोक पहने गरीब तों गरीब बंदें दी उलाद नों भी दातेया कफण जरूर मिल दाए खीर विच तूं दीन दुनी दा शेहन शेह है तेरे पुत्ता नों कफण भी निसीब नहीं जेडी गल प्यारे दया सिंग ने कई यानी चर्ण सिंग सफरी साथ लिख देने कई दे दया सिंग ने दिल परके गुरु गोवें से महराज वल के एन लगा जे में प्योदा दिल अंदरों हलाता हो ले प्यारे दया सिंग बोले कई दे गरीब तों गरीब मापे जग वेच पहेने कफणों बगेर दसकी ने पुत गएने गरीब तों गरीब मापे जदों हजूर ने एक आल सुनी सेभ ने क्या रें दे हो देया सिंग शेहिद दान दिया लाश या कफणा दिया मुथाज नी हुनी ये ना नू कफण दी लोड ने हजूर दो कद मगे तुरे देया सिंग ने दिल परके एक मेना हुर मार देता प्यार वे चाके कहीं देता ये गुरु गोविन से महराज केड़ी गल पिछे लगा हुए है तेरा बचेया ही कुछ नहीं चौँ पुत्रा चौँ दों दी खवरनी दो शहीद करा चल ले है तेरे परवार दा कोई जी अज तेरे नाल नहीं कलगियां बाले हा तेरा सब कुछ बिछड़ गया है केड़ी गल पिछे लगा हुए है अब पुत्तां दा मू टकन तो मी मू फेर ले है पाथशा कफण पौन तो मी मू फेर के तुरबे है ताने शिरी गुरु गोवन से महराज नो प्यारे धया सेंग ने गल प्यार वेच पेजिके कई केंदे की होगे आए दाता तैनो की होगे आए दाता तैनो ओ प्यां केड़ी गले दे पुतरान दी पीड़ता पखेरो भी नी चले दे पुतरान दी पीड़ता पंचियां तो भी नी चले हुं दी तुंके में चल लगे है हे गुरु गोवन से महराज की होगे आए दाता तैनो पिछे पे आखेड़ी गले दे पुतरान दी पीड़ता पंखेरो भी नी चले दे पंचियां तो भी पुतरान दुख नी चले जान दा दाते है तुंके में चल लगे है शिरी गुरु गोवन से महराज बस अगांत और पे पिशां पर्त के ना विख्या देया सिंग जी ने बरबर होके एक गल कई कहिंदे पाथशा मैं पता क्यों कहिंदा सी कफन पादे हो पाथशा लश्यां विखन योग नहीं शती तुं पेट तक सरीर दे बोटियां बोटियां कर दे जालमने बरशियां गिनके नहीं मारी है पाद्शाप पता नहीं तेरे पुरा गुसा तेरे पुत्रां ते कर दिते है शरीर बिन्या पे है मैं इसलिए केंदा सी कल सवेरे दिन चड़ने इल्हा उनगिया सिर्फ तेरे पुत्तां या लशिया बिना कपड़े तो पैयाने उना दे शरीर ते संजो नहीं वस्तर नहीं पेट चाक कर देता है इल्ला ओन गिया मास नोच नोच के खान गिया इसलिए मैं केंदा सी दाते है कपड़ा पाके कफण पाके लाश टाक दे दसमे पाथशा ने जड़ी गलक यो बड़ी कमाल दी सी शरी गुरु गोवें से महराज बोले कहीं दे देहा सिंग मेरे पुतान दिया लश्यान दा मास इल्ला नोच लेन दे मेरे पुतान दिया मास इल्ला नोच नोच के खान गिया खालेन दे ओए मेरे पुतान दिया शरीर दा मास एल्ना नोज नोज के जिन्ना अकाश वे चुचा उढन गियां विखी एक दिन एन्नहीं उच्चे मेरे पंथ दे कैसरी निशान सहु जो लणके सास संगत जिन्ना मेरे पुत्रां दा महास नोज के इल्ना अकाश वे चुचा जान गियां एक दिन एन नहीं उच्छे उच्छे मेरे पंथ दे केसरी निशान चूल लणगे साथ संगत अज तेन तेन सो फट दे निशान सहीव चूल देने मेक दिनगेवी लाहिवतों के है ये निशान सहीव सड़े करके जा तोड़े करके नहीं चूल दे ये निशान सेव दसमें पात्षादी कुर्बनी करके जूल रहे ने साड़े तोड़े सानू पता है सब कोई अपन जो कर्म कर रहे हैं माफ करे हो असी सबाय एक दुझे दियां लत्तां खिचन तो कुछ भी नहीं कर रहे असी दिला मेंच अपनी इगो अहंकार चुकी फिर दे अपो अपने तड़े अपो अपनी अपाटिया शेहिद्दान दे सकके भी असी कठे होके मनों दे नहीं अपो अपनी होंद अपो अपना अहंकार मैंनू माफ करे हो एक पंथ दे निशान सड़े करके नहीं दसमा पात्षा कुर्बनी यन्नी वड़ी कर गया है रें दी दुनिया तक पंथदी चड़दी कला रहेगी क्योंके गुरू गुबिन सिंग महराज कुर्बनी यन्नी वड़ी कर गया है ये पात्षा दी कुर्बनी कर गया है शिरी गुरु गोविंस से महराज तुर पे जदो दया सिंग नो हजूर ने किया दया सिंग इल्ना जिन्ना मास नोच के काशवे चुचा जान गिया एक दन एन्ने उच्चे मेरे पंथदे केसरी निशान चु लण गे उदों हजूर ने आखरी वर गड़ी चमकार वाल विख्या तेक गल्प आजशा ने कई ले गड़ी चमकार दिये तेन्नों दुनिया कच्ची गड़ी केंदी रही तेन्नों लोग कच्ची गड़ी चमकार दी केंदे रहे ले गड़ी चमकार दिये अज तक तेनू लोग कच्ची गड़ी कहिंदे रहे ओ तेरे विच पक्के आँदे पैर पह गएने तेरी हिकते पक्के शहीद हो गएने रेंदी दुनिया तक गड़ी तुम ही पक्की हो जाएंगी सासंगत किले बनोन वाले मर गएने किले गर को हो गएने पर गड़ी चमकार दी कच्ची सी अज सदा दुनिया वेच जुगां जुगां तिकर अबाद हो गई है ओ कच्ची गड़ी अबाद पता क्यों है उत्थे पक्के आँदी शहादत होई है उत्थे पक्के आँदे पहर पहने उस गड़ी चमकार बेचे ताँ ओ कच्ची वी अज सदियां वास्ते पक्की हो गई जुकां वास्ते पक्की हो गई दसमें पाथशाने तुरन लग गया आखरी गल गड़ी चमकौरवल वेख के कई है उन पंजाबी दा विदवान लिख दै ओ किना हजूर ने कहा गड़ी ये तो इते हास बनने वकत लंग जाने दुनिया ने तेरे कोड आके पुछने एथों एक दो पुतानिया लशां कोलोना दा पे ओ लंगे है उद ये खावेच हंजूते नहीं सन उस पे ओदी ताहत नी निकली पोत शहीद हुन दिया ओदे मत्थे ते कोई शिकन कोई शिक्वा ते नहीं सी ओदे चेरे ते कोई अधासी ते नहीं सी ले गड़ी ये वेख ले तो इते हास बनने गड़ी ये वेख ले ले गड़ी ये वेख ले हसदा जारे आहां कह देई समयनू मत्थे नी वट मेरे तेरी हिकत अजीत जो जहार सौंग गए पुतर सोल जो रे शमी पट मेरे कफन पाया नीना तेस करके क्योंकि सिंग नीना तो कट मेरे और रोक सके ना मेरी मुसकान ताई लगे जिगर दे वेचे जो फट मेरे पुत मरन दा फट ते लगगा गुरु गोवें से मारा है ऐन नहीं हो सकता पर पाथश्या केंदे उस फटनल मेंनों उदासी नी होई मेरे अंदर दे बलनों नी उदासी रोक सके पुत्तर जान दा सल मेरे अंदर दे ताकत नों नी रोक सके मेरे अंदर दे जनों नों नी रोक सके दसमें पाथश्या बे पर वा हो के गड़ी चमकार तो चल बै और हुव्वजूर ने तुरन लगएम कैया दैसे जे जीओंदे रहता मिलांगे तारियाँ दी सिद्दे ल्डे वाला जिओ ल्डे वाल होन तुसी बठे वेती तारियाँ दी सिद्दे लंडे वाला जिओ उदो कडियाँ थे कलॉक नी Board नी सी होन दे ना ओटेम दस देने पाठशा ने कहा तारे यां दी सिद्दे लिंदे वल आजे ओ जिमे जिमे ओ तेन तारे लिंदे वल जानगे उस दिशावल जे जिउंदे रहता मिलांगे कल गी तर पाठशा बे परवा हो के तुर पै जदों चमकौर साव तो चले ना होन विक्खे हो एमेनी लोग केंदे सुभान उमरी गुरू को बेंसेंग बल है तां दुनिया नमशकार कर दी है जदों पाठशाग चमकौर तो चल के तिन चार मी लग गए आई ना चल दें चल दें अदी रात तो दें चड़ गया स्वेर दा पैदल चल दे रहे पैरां विच जोड़ा नहीं हजूर दे पैर कंड़ें नल बिने गए जरी दर पैन्या होया चोड़ा बेरियां ते चाड़ियां जफसके कियां थमा तो टकियां लथ गईया तानी शिरी गुरू गोवन से महराज अज दर्वेशी दी हालत वेच माशी वड़ा सब लारे ने माशी वड़े दी तर्थी वल तुरे उंदे ने शिरी गुरू गोवन से महराज नो जिड़े पिंड़ दे लग गया के दिन चड़या ना थोड़ा जया रौड़ा होया अजे सूरज दी लो नहीं लगी हवा वगी है हलका जया मीं पे है तो उन्दा हट गई है दिन दा चड़ा हो गया है शिरी गुरू गोवन से महराज उस पिंड़ दे वरों वरों लंग रहने उसे पिंड़ दे दो गुजराने पशुआ दा वग चरना शड़ दे आ ओ पिंड़ दा नाम है किड़ी पिंड़ अलफू ते गम्मू पशुआ दा वग शड़ दे ने एक पराने वेख के दुज़े परानों के हाँ ओ गम्मू ओ वेख हो लग दा गुरू गोवन सिंग जा रहे उनके तैनू के में पता है ओ केंदा कई दिनां दा रौला पेंदा है गुरू गोवन सिंग महराज इससा लगे वेचाए ने सुनेयां गड़ी चमकारविट केरा बेया हुए केंद ने बड़ी कमसान ती जंग मची है मैंनू लगदा है गुरु गुबें सिंग बचके निकल आए ने आग गुरु गुबें सिंग महराई नो केरिये ते पकड़ के गुरु गुबें सिंग नो सरहंद देए ते नाम प्रापद करिये लाल चागया मन ची दो मां गुजर पर हमाने अल्फु ते गमोंने डंगां लेके दे गुरु गुबें सिंग महराई नो के हर ले ते लाए तेग दंगां लाए के कहीं दे माराई रोक जाओ तुस्सीं 거ुबें अभंज सिंगत हो ना शिरी गुरु गोवन से महराज जिया ने बड़े ठ्रमेनल जवाब देता कहीं दे हाँ भई मिन्नुई लोग की गुरु को बिन सिंग कहीं देने दुसो तौनु की कम है मिन्नुई लोग को गुरु को बिन सिंग कहीं देने दुसो तौनु की कम है अल्फूची वाच बोलिया कहीं दा महाराई तुसी पकड़े गए हो सद्धा पिंड गुजर रंगड़ा दा पिंड है रोड़ा पामांगे पिंड कठा करांगे तौनू पकड़ के सरहंद दमांगे अनाम प्रापद करांगे कलगी तर पाथषया ने बड़े सहज नल किया कहीं दे तौनू ता इनामी चाहिए है ना जे इनाम मैं देदा तुसी मिन्नू पकड़ा के की लेने तौनू ते इनामी चाहिए है जे इनाम मैं देदा मेरा रार रोक के तुसी की लेने मैंनू पकड़ा के तुसीं की लेने हज़ूर ने अपने खिसे वेच हत पाया जरीदर चोले खिसे चों एक सोने दे मन के आँदी माला कड़ी और सिमरना कड़ी है जेते मुती जड़े हुए सा जदो सोने दे मन के आँदी माला कड़ी हजूर केंदे ने आयो बचे सी शायद एवी तोड़े ले बचे होनगे आलो फड़ो एतों वड़ा नाम तो नू सरहंद नी सी मिलना जदों वो सोने ने मन के आदा सिमर ना कड़िया गुजरा ने अपने हथ विज लेया गमू अल्फू नू केंदे चौदा मन के तेरे चौदा मेरे आज एड़ा वड़ा मन का ना मेरू एदा की करांगे वो केंदे नू तोड़के अदा अदा आपस वेच मन केंदा इसाब कर लग पै एड़े नू कलगी तरपाच्छा अगांत और पै अजे दस कदम अगे गए गुज्रा दे मन्च लाल्च वड़ गया अलफू ते गम्मो केंदे माला ता मिली गई है होवे ना गुरू गुबेंसेंग कल्ले ने केर के सरहंद दे अनाम भी मुटा लमागे रुटवे भी लमागे अनाम भी लमागे रुटवे भी लमागे रुत्वें आते अनाम दे पुखे ते लाल जी लोग कॉमा नल गदारी का अरजन दे सा संगत उता है दुझे बंदे सा इत्थे ते अपने अना लाल जवेचे गदारी का अरजन दे जदों दूमां गुजना नू लाल जो हो गया अगे जाके फिर के माहराई नू कहीने मारा रुक जाओ असी रोला पाके पिंड कठा करांगे तो नू पकड़ के सरहांद दमांगे अनाम भी लमांगे रुत्वे भी लमांगे कल गीतर पाथशाने क्या हो गुजिरो तुसी होन हलक गए अनाम लेके तुसी खुश हो जाओंगे अनाम लेके तुसी रज जाओंगे पर तुसी हलक गए हो हलक के होई दा अलाज सिर्फ मौत हुन दै पाथशाने क्या तुसी लोब वेचे हलक गए हो हलक के दा कोई विश्वाष नहीं गुरु गरंस है महराइदी बानी दा फुर्मान है लोबी का वेसा ना कीज़े जे का पार वसाए अन्त काल तित्थे तो है जित्थे हत्थ ना पाए हे लोबा लंपड संगसर मौरे अनक लहरी का लोलते ता वंत जी या बौपर कारं अनक पाँ तो बाँ डोलते जे दे दमाग वे जो लोब दा हलक पह जाए वो दा कोई रिस्ता कोई पहन पाई नहीं लोब दा हलक या बंदा सके पर आदा कतल करवा दे पाथशाय ने क्या हो तुस्ही हलक गए हो देखो कई बंदे करां जो कुते रख देने उन्हों लसी पहुण गे दोद पहुण गे ब्रेड रोटी पहुण गे जिद्धन कुता हलक जान दे ना उद्धन माफ करे हो पहल ना कर देन वड़ दे अज मैं एक जगह आते गया है जो दो एक कथा थोड़ी जे संकेब बेज गई तो बंदे आ गए हो कहने पाईसाब जी हलके बंदे दी सच मुझ बड़ी बुरी हालत है ओ कहीं दे सड़ दे थे को में आ रहां दी कोड़ी हलक गई तक कहने कोई भी ड़क्टर उन्हों टीका लौन ना वे क्यों हलके आया जे उन्हें मुँ मार देता बड़ देता दंद मारता हो डौक्टर भी हलके जाएगा कहने ओदे नेडे कोई टीका लौन ना जावे हलक गई हो ते मैं उन्हों के फिर की हलत बनी ओ कहना जी दास भी बन दे फिर लंबियां डंगा लेके आए उनों कोट कोट के डंगा मार मार के उनों मारे है ओ हल्की होई सी ओ दी अन्नी बुरी हल दा अज श्री गुरु गुबिन सेंग महराई ने कहा तुसी हल्क गए ओ लोब बिच जेड़ा लोब बिच हल्क दे ओ दा कोई रिस्ता नियों कदे नी रजड़ा कल गी तर पाधशा ने कहा लोब गुजरो तुसी हल्क गए ओ जे गुरु गुबिन सेंग नो पकड़ाउना चाओ दे ओ आ लोब फिर गुरु गुबिन सेंग चल्ले है जे तोड़े वेच हिम्मत है फिर रोक लो कल गी तर पाधशा दा बल वेखो मैं कई वर बेंती कर दा हूना पुत मरना ता बहुत बड़ी काल्या है सज्जनों किसे दा पुत बिमार भी पैजाए ना बंदे दे शरीर चे ताकत नी रिंदी अंदरो खोखला हो ज़न दे ये मो एदन दी चीज है किसे दा पुत बिमार पैजाए शरीर खोखले हो ज़न दे ने बल नी रिंदा शरीर चे शरी गुरु गोवन से महराई दो दो पुता नी अला शें को लो लंग के आई अज जह इना बल है कल गी तर पाधशा के दे फिर जे रोक साके दे हो ता रोक लो ज़न शरी गुरु गोवन से महराई लंगे गुज्रा ने मुरे डंगां लाके के इरके कहीने महराई तो नू जाण नी देना पाधशा ज़न तुरन लंगे उनी डंगां दा परमा बार किता दसमे पाधशा दी फुर्ती विख्यो एकदम पाधशा ने अपनी शम्शीर कड़ी दुम्मा गुज्रा दी डंगदा वार शम्शीर ते रोक लिया और उत्तों बाध पाधशा ने एक कोई बार किता एना परमा बार किता एक कोई बार नल दुम्मे गुज्र चीर के सुट देते और पाद्षा ने दो मनों चीर के सुटके कोई गल कई मैनू तोड़े मारंदा अफसोस रहेगा मैं तोनू मारना नी सी चौंदा तुसी मैनू मारंदे मजबूर किते है क्ल गी तर पाद्षा कीड़ी पेंटों चल दे हम जन्ड सब दे रस्ते ऐस तर्ती ते हाई ने इत्थे तब कौन दे होंदे हां हजूर मुशाम पह गई क्योंके सिख्व दवान लिख दे ने पाथशा ने राब अदल के चारियां विच्चों जिड़ा रस्ता मिले उसे रस्ते तुर दे रहे अखीर एस जगह ते जित्थे चौदरी गुलबे ते पंजबे दा खूओ खूओ अजबी मौयूद है कलगी तर बाथशा ने इत्थों डोल पाणी दा कड़ के हत्मुत होता दो कुटां पाणी पीता है खूदे कंडे चौंकडा मार के वे गए गए सिद्धा रबनल गल्ला कर देने जेडियां गल्ला कदे रात चमकौर दी गड़ी वेच की तिया सन करतार से कहते थे गोया रूबरू होकर कल जाओंगा चमकौर से मैं सुर्खरू होकर अज जो यो गल्ला रबनल कर देने मित्तर प्यारे नू हाल मरीदां दा कैना जारडे दा सानू सत्तर चंगा पठखेडे दा रेना तानिश श्री गुरू गोवन से महराज इस तरह रबनल बत्तां कर दे कर दे टिंड दा सराना लेके अख़्ा मीट पह गए सूर्ज डुबया रहरास दा वक्त होया श्री गुरू गोवन से महराज चंकडा मार के बैठ गया क्यों एना देना विजदों सूर्ज मार जाए था ले जाए ना थंडी हवा श्रीर नू चीरन लग पेंदी जे में इस सूर्ज उले हुया थंडी हवा हजूर दे श्रीर चों लंग रिसी पाठशा उठके बैठ गए रब दे प्यार विजदे ने सुखी वसे मौरो परवारा सुखी वसे मौरो परवारा केड़ा परवार सेव कसिक सब्बै करता दा प्यारे देह सिंग तरम सिंग मान सिंग पहुँच गए हजूर दे कौल बैठ गए तन शिरी गुरु गोवन से महराज अजे खूद एक नारे बैठे ने इतिहास केंदे चोधरी गलबे पंजबे दा नौकर होंदे शम्मा पे याने खेतां चोपठे चोकले हमा जदों उने विक्या शिरी दा पुशाक पेनी हुई फटी हुई है दिक्कन उन्दरवेश लगदे पर लोग दे शिटे पेने सारे सिखानिया पुशाकां ते लोग दे शिटे पेह हुई ने वेख के वो नौकर पिशाँ पाज़ गया उने जाके अपने चोधरी यानो दसे है चोधरी साब कोई तिन मुरीद ने ते एक कुना दा मुर्शद लगदे एं लगदे जे में तोड़ा अनांदपुर सहब बड़ा गुरू होगे गुलाबा बुल लिया ते नू के में पता है क्योंके गुलाबा ते पिजाबा मसंद रहे ने एक कई वर गाएं बगाएं अपने नुकर नुबी नांदपुर सहब लेके गए ने अज श्री गुरु गोवन से महराज दा जे में इनी सद सुने आ एक दम दो में परहा उठकलोते मन अंदर आया पाथशा चमकार दी गड़ी वे सुने सी करे होए ने लग दै गुरु गोवन से महराज आ गए ने दो में परहा पुह पहुँच गए श्री गुरु गोवन से महराज नो नमशकार की थी हत जोड़ के किया महराज कर चलो एत्थे नी सुबाद ले गड़िते बठाब के हजजूर नो कर ले गए तन श्री गुरु गोविन से महराज दिया ने जिते गुर्दवरा चुबारा साहब है दो मां प्रामा नों हुकम करके किया बेटा इशनान करन दी इच्छा है सड़ा इशनान कराओ होने इत्य त्यानल सुने ओ तन श्री गुरु गोविन से महराज नो सासेंगज चौवी पहर हो गए ने पोजन शक्या अनन्दपुर सब शड़न लग गए जो सरातनों शक्लिया शक्लिया उत्तों पाद सासेंगज चौवी पहर गुजर गए ने अटताली केंटियां तो वकत टप गए शिरी गुरु गोवन से महराज जदों किंदने शनान करने दो माप्रामा ने सर्दी सी पानी थोड़ा गर्म किता जदों शनान कराउन लग गए तिन्ने इसेख प्यारे देया सिंग तरम सिंग मान सिंग कोल खलो गए जदों पाथशा दे सरीर तों फटेया हुया चोड़ा लाया हैरनी दी हद ना रही एक कमर कसा खोल के चोड़ा उता रहा फिर हैरान हो गए पाथशा चोले दे थले पेट उत्ते कमर कसा क्यों किता हुया है मारा चोले उत्ते कमर कसा ठीक है एक कमर कसा बट देके तुसी पेट उत्ते बन्या हुए है क्यों दसमें पात्षया ने कहा दया सिंगा शरीर ता मेरा भी तो डे वर गए दया सिंग पोख मेनू भी लग दी सी पर मैं चौनदा सी मेरे हिसे दा परशदा भी मेरे सिखानू मिल जाए बुद्धी चंदा लेंदा परशदा भी सिख विदवान के इदेने अपने हिसे देक परशदा भी कल गीतर पात्षया ने कहा दया सिंग सब वेज खनी खनी बंड देओ दसमें पात्षया दे पेट वेज कमर कसा खोवे गर्म पानी पाके जदों कमर कसा लौन लगे गंडा खोल देया खोल देया पेट विच्चों कमर कसा कड़िया केंदने एक दम मास पुटिया गया लोव दी तार वगी इशनान कुरौंदे उस पानी विच लोव बेंड लग पया देया सिंग एकदम उदस जय हो गय सद्गरु कलगीतर पाथशे ने कया देया सिंगा की हो गया मेरा लोव पानी विच वग दा वेखके उदास हो रहे है देया सिंग आज मेरे यिसम दा लोव इस मच्ची वड़े दी तर्थी वे संज लेन दे वकत होने जिनना सकून इस तर्थीदे होएगा उनना सकून किसे नूँ होर किते नी मिलेगा सासंगत ये तुसी नेलसेस करेओ मैं विजार कीती है जिनना का सकून इनने के एरिये वे तर्थीवे चाहे तो नूँ किते नी मिलेगा और ये भी सच्छा है इत्थों दे रेंड़ वाले लोको वक्री गल है कोई बहुत ज़्यादा मनमुक होवे तांके से दा कल कलेस पामे ठाने वे चला जाए नहीं तन एस अस्थान दे नेड़े रेंड़ वाले आंदे कार वेच कलेस भी नहीं हुंदा करे जे होवे भी एह हुंदा है जे में पानी वेच लीक मारी है नाले ही मिट गया इस तरती ते रेंड़ वाले अंदे अंदर सकून है जे कोई गुरु गोवें से महराज ते विश्वाश रखके चल दे कल गी तर पाथशा दा इशनान कराया कपड़े नलो जकम बन देता गया तानी श्री गुरु गोवें से महराज पाथशा ओस गुलबे ते पजबे वे कर वे चुवारे वेच बै गया उत्थे हजूर ने हुकम किता कहिंदे पाई गुलबे आ तेरे शेयर वेच तेन शर्दा लुग हो रहें देने सड़े महराज कौन कहल के उननों सुनेहा देओ के गुरु गुबिन सिंग माशी वड़े आये महराज सत बचन हजूर ने कहा दो तान सके पराव मुसल्मान ने एक गनी खा ते नभी खा उनु सुनेहा दे देओ गुरु गुबिन सिंग माशी वड़े आये ने उताड़े करमिल नों ले पाठशा तीजा कौन है केने तेरे शेयर वेच एक नहले खत्री दी बज़र्ग माँ है उद यक्खा दी रोशनी वी काट है बहुत बिर्द सरीर है ओ माता हर्दई नो सुनेहा देओ गुरु गुबिन सिंगा ये पाठशा ने कह सी आये उना करके एक विदवान ने ये लिखे है सतारां सो इसवी तक हर साल माता हर्दई अपने हथी कपड़ा बुनके एक चोड़ा तियार करके नंदपुर सहिव जन्दी रही ते जदों फिर नंदपुर सहिव जंगां जुद्दां दे दे दिन शुरू हो गए कल की तर पाठशा ने क्या माता आज तों बाद चोड़ा बुनके ना ले आई कपड़ा बुनके चोड़ा सिंके कारवेच रक ले वकत आएगा सिंकः खुद लेन ना मैंग Yo सतारां सो इसी तो लेके सतारां सो चार तक इत्हास कहिंदै चार चोड़े एक चाड़र माता ने कपड़ा बुनके चोड़े सिंके रखे होए सी जदो नहले खत्री दे कर रात देहने रे विच जाके चोद्रियाने ख़वर दिती दरवज्जा खड़काया माता नू जाके क्या माता हर दै सड्डे कर विच नंदपूर से बाले गुरू गुरू को विन सिंग माहरा जाये और तेनू बला रहे ने गुरू दा हुकम है पेटा लेके आई उन्हें अपने पुत नू किया पुत नहां लेया पुत सुदूक विचों पेटा कड गुरू दी चार चोले तेक चदर शिरी गुरू गोवन से महराज वास ते चौवा सलन दे चार चोले तेक चदर बढ़ी है दो में माँ ते पुत लेके तुर पे रात दे हनेरे विच गुर्दवरा चुवारा सेब जिते बढ़े हैं चौदरियां दा कारसी लिया के पाथशान उपे इंड किता है शिरी गुरू गोवन से महराज ने क्या माता तेरी सेवा पर वाहन है जा तेरे लोग सुखी पर लोग सुहिले दी जम्यवरी गुरू नानक दी है अज तो बाद सड्डे ले कपड़ा ना बुनी तेरा लोग पर लोग सुखी सुहिला हुए तो जन्म मरन तो मुक्द होई तेरी सेवा पर वाहन है पाथशा ने एनिया सिसां देखके उना नो तोर देता ते फिर हजूर अद्धी रात नो कहीं देने गुलाबे पंजाबे आ चारे ही चोले ते कचादर इनो निला रंग कराके ले महराज ऐस वकत केलने के तेरे कस्वे वे तेरे पंड वे चो कोई ललारी रहेंदा है केलने हा महराज एक कोई का रह ललारी हैंदा केलने के जा फिर उन्हों इसे वकते चोले ते चादर देखे आओ उन्हों को निला रंग कर देओ कोई नीसी जान दा गुरू ने निले रंग दे चोड़े बाखे अगली शामनों इसे तर्थी तोचदा पीर बन के तुण दे शिरी गुरू गुवन से महराज ने तिन्ना सिखां वासते चोड़े रंग वाए एक अपने वासते चारे ही चोड़े तेक चादर निला रंग करने ललारियां दे पहिते हैं जदो अद्धी रात रहों चादरियां ने जाके दरवजा खड़काया ना ललारी ने दरवजा खुल लेया लेंपना लोला के विख्या चादरी सा वे इनी रात गए ते चोधरी गुलबा ते पजाबा बोले कहने भी साड़ा गुरू साड़े कारा है साड़े मुर्शदा हुकम है आ कपड़े नंगिचने ने इनू निला रंग कर सकने ललारी ने कहा जी साड़ा ता कामी कपड़े रंग ने कपड़े दे जाओ रंग करदांगे पर एक गल है तेन चार दिन लग जानगे क्योंके सड़े कारवेच रंग मुक्या हुए है कल सुवेरे दिन चड़ने रंग ले आमांगे एक मटवेच काड़ांगे फिर कपड़े रंगांगे चौदरी बापस आगए गुलाबा ते पजबा दसमें पाठशा नू आके के देने सचे पाठशा कपड़े ते देयांदे ने पर ललारी केंदा तेन चार दिन लग जानगे हजूर ने क्या तेन चार दिन दा वक्त नहीं असी तोनू ते तोड़े पिंड नू पत्रे विच नी पौना चांदे असी शित्ती अगए जाने ललारी नू कै कल सवेर तक चोले रंग के दे ते गुलाबा पिंजबा के ने महरा जो दे कौल रंगी मुक्या हुए है का दिनल रंगेगा दसमें पाठशा ने कै कै दे ओ ललारी नू जेड़े मटवे जो कपड़े रंग दे उनू को पानी पाके विश्वाश रखके डोब दे रंग पौन दी लोड़नी सवेरे अपे रंग हो जाने चोदरी चले गए गुरू ते प्रोस है एक बेंती समझे हो एनू केंदे ने गुर सिखी बारीक है खंडे तहार गली अतपीडी जो गुरू कह रहे है उनू सत करके मन रहे है उते मुरे आर्गुमेंट नहीं करना भे एक में हो सकता जी गुरू दी व्यक्खया तुसी बारी ग्यान नाल नहीं कर सकता जदो पाथश्या ने कह जाके कह दे हो चौदरी सत बजन कह के जले गए जाके लारी दा द्रवजा खड़काया उनू कहिंदे पाई साथे गुरू दा होकम है जे तेरे मट विच रंग नी कोई गल नी पानी पाके रंग दे ते चौदरी कहिंदा ठीक है जी जिमें तुसी कहिंदे हो पानी पाके रंग दे ने रंग ना जड़या साथी जिमेंवरी ने चौदरी कहिंदा जो गुरू दा हुकम है तुसी ओ मनो चौदरी गुलबा पंजबा कपड़े दे के मोड़ा है ललारी ने अपने कारवाली नो उठाया ते कहिंदा पागवन ने चौदरी यां दे मुर्षद गुरू दा कम आया है आ चार चोले दे चादर रंग नी है रंग नहीं ओ कहिंदे ने मट वेज पानी पाके रंग दे अपनू की है अपन दा पैसे लेड़ने ने रंग पामे चड़े पामे ना चड़े ए उना दे मुर्षद उना दे गुरू दी जमे वारी है ओने अधी रात रों मट जपानी पाया कपड़े डबो देते स्वेरे देन चड़ेया जदों मट चों कपड़े चोलेते चदर कड़के तारते सुकने पाये ना बार वर अंद्रों आके कपड़ेयां वाल वेख दे जमें जमें देन चड़दे तेमें तेमें कपड़ेयां दा रांग गुडा नजर रहूंदे है रानी दी हद ना रही ओ मना इनना गुडा रांग तां कदे रांग विचो नी चड़ेया जिनना पानी विचो चड़गेया इनना गूडा रंग कदे रंग चो नी चड़ेया और जिनना पानी वे चो चड़ गया है दो मान ललारी ते होदे कारवाली ने जदों गूडा निला रंग विख्या चोलें ते चादरां दी तेल आई चादर ते चोलें दी तेल आके न सकाके ललारी कारवाली नो केंदा गुरू उना दा मुर्षद पहुंचिया हुए चल पागवन ने दर्शन करके आई जित्थे गुर्दवारा चुवरा सहब आना इत्थे ललारी ते उदे कारवाली चोले ते चादर देना आए जदों उचोले ते जदर लेके आए साथ संगत आतुसी ओस रात विच बैठे हो जदने सारी कटनकटी है आज दी अदी रात नों उचोले दिते आज दी रात नों उचोले रंगिचे गए जदों सवेरे देन चड़े आ ललारी ते ओदे काराली चोले देना आगया चादरी नो कहिंदे तो दे गुरू दे दर्शन कर सकने है चादरी नो कहा पुछले ने है जबारे बिच बैठे मेरे दसमें पाथषया नो बेंती किती महराज ओ ललारी ते ओदे काराली आए ने पात्शा तो दे दर्शन करना चौन देने हज़ूर ने क्या बलाओ जदों पॉड़ी चड़ के दुम्मा जीए ने दर्शन किते चोले ते चातर गुरुगोवन से महराज बेखके रखे दुम्मा जीए ने ललारी ते उदे काराली ने नमशकार किती कल गी तर पाथशा उना वलवेख के मुस्करा के पता की केंदे ने पाथशा ने सराने थलेओं पंज मुरा सोने दिया चुकिया एतना हथ करके क्या लो भी पैसे रंग पावें चड़े पावें ना चड़े तो नूते पैसे चाही दे अक्खा पाराईया दाते आयतना सी दुम्मा जीया ने रतिगल किती है पाथशा तुम अंतर जब मी है पाथशा ने कह लो भी पैसे रंग पावें चड़े पावें ना चड़े तो नूते पैसे चाही देने दुम्मा जीया ने हत जोड़के खंपर लईया ललारी कहिना महराज पैसे नहीं चाहिए दे पाठशान क्यों कहना सचे पाठशा गरीब बहुत हम है कारवेच पैसा नहीं पर अज तोड़े कुड़ों पैसे नहीं चाहिए हे गुरु गोवन से महराज अज जसी कुछ होर मंगने ओ मुदतां बाद कोई एकना कामल मुर्शद मिले है अज पैसे लेके नहीं मुड़ना कुछ होर चाहिए सद्गु बोले के लगे दासबे की चाहिए अज सुने उसा संगत जेड़ा गुरु अपने दो पुत बाहर के आया एक दिन पहले आजे अज दुजे दे नहीं कोड़ु मंगन की लगगा ललारी जेड़ा गुरु कल गियां भाला दो पुतरा दे लाशां कोड़ु कल लंके आया है अज जो दे कोड़ु ललारी मंगन की लगगा है उस ललारी ने हाथ जोड के एक गल कहीं दाते गरीब भी देख लेंदा बंदा दुख सुख कट लेंदा गरीब ही दे तेन कटे जान데 ने दुख दे देन भी कटे जान데 ने हे گुरु गोवंसे महराज पाटशाव बिना उलाद तो रहता दुनिया दे मेने सुनने ब़त अके ने पात्षा सनु लोक अंतरा केंदेने सड्डे करवे चौलाद नहीं आप मेरे काराली दे पर्शामे तो लोक अपने बच्चेया नू लोको लेंदेने हुंता सड्डे कर कोई कपड़े भी रंगेचण नहीं होंदा आता तुस्हीं तरस कीता है कोई किसे ना ना किते हो रंगया जावे तांसाड़े का रौंद है सनू अंत्रा कह के लोग पंड़ेने पाद्शाओ अंत्रे कह के लोग सनू पर शामया तो भी साड़े डर देने मारज एक तरस करो पैसे नीचाई दे को पुतर दी दात दे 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 ओ देखो साथ संगत किन्ना वड़ा दाता है यह नहीं कहो मैं ते अपने पुतकल कुरवान कर गया है जदो ललारी ने कहा दाते हचाई दा कोजने एक पुतर दी दात दे दे ओ दसमें पाद्शाणे खुश हो के कहा ललारी तुम बिशवाशनल कपडे रंगे ने साथ संगत मैं कई वर कई नहीं तुसीं विशवाश रखे ओ गुरू ते यह गुरू अनकंडिशनल तो नू कहिंदा है जो मंगए ठाकोर अपने थे यह नहीं कहिंदा वे अज नहीं आ चीज देनी है एदा नहीं गुरू कदे ना कर जो मंगए ठाकोर अपने ते सोही सोही दे ले आज दसमें पात्षा ने क्या पुतर जाईद है जा गुरू नानक दे करों पुतर भी बख्षे है ते जदों खोश होके रोंदे तुरन लगए न दाते ने पिछों वाज मारके क्या जेडे मट विच सड़े चोले रंगे ने न ललारी के ते ना समझी ओ दिते होए गुरू को बिन सिंग दे चोलें विच कोई करा मासी जाओ पावना ते बिश्वाश नल ओदे विच कपड़े रंगी जाए बिश्वाश रखके रंगी रंग ना पाईं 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 विच्चों तामी रंगी होई जाओ उनके हमारा साथ बचल ते नाल कलगियां बाले नेक गल कई तकन चोके बार दे लुकान उना वखायो के एकरा मात है जिनना चिर पाणी पाके रंगी जाओंगे कपड़े नगी जाणगे पर तकन चोके लुकान उतमाश ना वखायो जाओ तो डे मटवे सदा ही रंग रहेगा सासंगत ओ मट दहाके जाओंगे कपड़े रंग दे दे एक साल गाद उना दे कार्पत्र होया जिदों ओ पोत्च जवान होके इस तारां ठारां साल होया उन ललारी आँ दे रिस्टे भी ललारी आँ दे होने सी उने अपना पोत्च खमानों व्याया इतिहास कहिंदे ज़नों बच्ची व्याई आई ना उना दे उनों शेक महिने हो गए ते उ पुछ दी ये कहरा ले नू जी एक गल दसो मैं में लिलारीयां दीती ही या सड़े करता पंजी चौन दीनी रंग मुक्या रहिंदे तो ड़े शेक महिने हो गए जे रंग दा रोडानी पहा रंग नी पहुंदे ऊदे कहरा ले ने क्या आ मत्गुरु गोवन से महराधी ब Leaders बक्षिश वाले है मेरा जनम भी गुरु गोवन से महराधी बक्षिश नल होया है पागवन ने ये जे वेचे पानी पाई दा रंग पाई दाई नहीं पर शर्त है के बार ले बंदेयानों नहीं बुखोना चाके गुरू ने किया इन्हों तमाशा ना वखायो बार ते माफ करे ओ कई वर बीबीयां तो गाल रिंदी नहीं अगे हो जान दी है गुसा ना करे ओ ये कुदर्ती तो औरते है जे अपन दुझे नू कहीं न बीबी नू शड़ो बंदा भी आई है जे तो किसी दुझे नू तुसीं कहीं देऊ नू बे मैं तैन्नू ये दस्तन लगगा गहाना गाल करी माफ करे हो जे नू तुसीं कहीं देऊ गहाना करी तो तो नी रखोई उन्हें कि ड़ा रखनी है उन्हें भी कारी देनी है इमानियत दान दाई ओस माई ने अपने पिके जाके गल कर देती ओ केंदी साथे मेरे सौरेयां वे चैदाना माट है जेच रंग नी पोना पहिंदा है ओदे पेकें तो खुमानों तो ललारी आगए ओने सौरेयां दी बिना कर दी आगए तो बार ले बंदेयां नो माट दा टकंड चोके वखा देता ओत तो बाद पर्त के उस माट वेच रंग नी चड़ेया अज भी ओ माट गुर्दवरा चवारा सहप ए है सा संगत एक किते बेंती हो और समझे हो मैं कई वर कईन होना रंग दा अर्थ गुरू गरंट सेब दी बानी चप्रेयम है परिये मत पापां के संग ओ तो पै नावे के रंग जाको हर रंग लगो इस जग में सो कहियत है सूरा रंग दा अर्थ प्रेयम है जिदन तुसी कारदियां गलां के से बार बंदे कुल कर लग जाओ तो डे कारवे चो प्रेयम नी रहेगा ए रंग सुक जाएगा जिदन सस अपने नोदियां चुगलियां के से कुल करे ओ कारट टुटनों कदे नहीं फिर रह सकता मैं उना मामा दे दर्शिन किते ने ये कारच गल हो गई ना कोई चौदा चौदा जीए को बेड़े चरहिंदे रहे तिन तिन प्राव कारच कोई गल हो गई बीबियां ने बार गल नी किती जबान तो पता के हो कारट टुट जानगे दिवारां पह जानगे ये जमीना बंडियां जानगे ये प्रामा दे सेर फट जानगे कारदी गल बार नी किती अंदर मान विची रखी चिखा तक चलियां गई ये गल्ना जबान तो बार नी कडियां एनी पेशंस एनी सेंड शीलता ओ ललारियां दे करों ओ रंग मुक गया पर तके कैन तो पाव अपा मन दे अंदर पेशंस सेज रखीए ए ताह उने जे तुसी गुरू दी बानी दा नेम करोंगे पाथशा फिर उत्थों उना दे कार रहे जिते गनी खान नवी खान दा कार रहे दुम्ह प्राहमा ने गुरू नो उचिता पीर बना गढ़के आलंगीर तक लेके गएने इक बेंती समझे। दसमें पाथशा दा हुकम है ज़ह दों पाथशा ने आलंगीर तो बापस बेज जयाए ना गनी खान बी खान ना उदों पात्षा ने लिख के दिता है आ हुकम नमा साम के रखे और पंथ दे नाम लिखे ये मेरे फरजंद से बेहज है मेरा खाल सा सदा इनकारणी रहेगा जो इनकी सेवा करेगा उन पे गुरू गुबेंस सिंग की खुशी होग ओ सारा हुकम नमा तो नू मिल दे दसमे पात्षा ने कहा जे मेरे फरजंद से बेहज है ए मेनू पुत्ता तो भी प्यारे ने और सा संगत एक दसमे पात्षा तो हुकम है गोर मडी मठ पूलना मनने खालसा होवे ते कवरानू मडीयां मठानू पूलके बेना मनने ते केड़ा से खेजी जेड़ा गनी खान नवी खान दे ओसकार गुर्दवारे वे जन्द है जदों दरवजे जबढ़ोंगे दरवजे बढ़दें कवरां मडीयां हो याने पता क्यों अंदर तन गुरू गरंसे महराई दा परकाश है जे में दुम्मा प्राहमा ने प्लंग दे मुरे मुड़ा दे के क्यासी कलगियां बाले या जे पीड पही तां पहलना असी अपने सिन्ने ते चलांगे अजवी गुरू गरंसेव जीदा अंदर परकाश है दुम्मा प्राहमानियां कवरां गिट्टां बेच दरवजे बेच्चा है अजवी पहरे ते ने ते माफ करेओ केड़ा सिख है जेड़ा दरवजे चों लंगन लग गया गनी खान नवी खान दी कवर्दा सनमान न करे गनी खान ते नवी खान दी कुर्बनी नो सिखदा न करे असी कवरां दे पुजारी नहीं पर असी कुर्बनी नो सिखदा कर दे या ओ कवरां नो सिखदा नहीं गनी खान नवी खान दी कुर्बण नी करके सड़ा से रजबी चौकदाया इसलिए सास संगत डस्मे पाथशाल श्रीगुरु गोबन से महराज इस पगणाबली तर्ती थे तानुगुरु गोबन से महराज एक दिन रहे दो जी रात रहे फिर दिन रहे फिर रात रहे अव पूरे दिन तुसी आटाही दिन दा इते शिरी गुरु गोवन से महराई जी अदा दिन मना रहे हो कल गी तरपाद श्यादा शुकर रणा करिये बहुत दूरों तुसी चलके आए हो मैंनों समान जिन्ना का प्यार ना लोना कैसी जी कुला प्यार नाल समान लाहले मुनना का लाहया पर एक तो नूबे इंती है अपन गुरु गोविन से महराई दे पुत्तां वर्गे नी बन सकते गुरु गोविन से महराई दे पुत्तां दी रीस नी अपन कर सकते कह देता कल गी तर पात्षा ने अमर्त शकोंगे मेरे पुतर तियां बनोंगे पर माफ करे ओ असी सहीव जद्दा जुजहार सिंग सहीव जद्दा अजीज सिंग वर गे नहीं हो सकते असी तो न दी चर्म तूडी दे किनके वर गे भी नहीं अज जे ए दिन मनों ले जुड़े ओ एक गुरु गोवें से महराज तो अरदास करके मंगे जायो कलगियां बाले ओ जे ते तो ललारी पुत्वी मंगदा तो ना हलाता जे पुत्तर भी दे देनने असी तेरे चर्म चौज सिख़्ी मंगड़ी है शिरी गुरु गोवें से महराज साठी चोली वे सिख़्ी पादे ओ अपने बच्चें वास्ते सिख़्ी मंगके जायो जे दे बच्चे सिख़्ी वे चागए ओ दुनिया दा सब तो मीर बन दे जे दी उलाद कैने तो बार हो गई सिख़्ी तो बार जली गई ओ दे नालदा कंगाल बन्दा कोई ने पामें अमरिका चल जाओ पामें कनेड़ा चल जाओ पामें चाली के लिए जमीन खरी दो मैं अमरिका वाले वी बार रूंदे विख़्े ने कनेड़ा वाले वी रूंदे विख़्े ने वे अपने उलाद ले सिख्खी मंगलों सिखो तुसी अमीर हो जाना है आओ दसमें पाथशा तो सिख्खी मंगिये पाथशा इस तर्टी ते आएओ जिना जिना उत्ते सीज ते मेर पर या हत रखके तुसी सद्दे है किर्पा करेओ पाथशा सानु सारे अनु सिख्खी दी दात बक्षेओ रेंदी उमर असी इस सिख्खी के संस्वासा नलनवा सकीए शिरी गुरु गोवन से महराई दे चर्नाविच अरदास करेओ एक गल में अपने दिल दी दुनिया तो कहनी है ये तो डिमर जी है तुसी पुतान ती यांदा व्या कर देओ न जी सद के खुशिया मनाओ ज़ों काड शपाँदेओ न दो तरह आंदे काड लोक शपाँदे को जैने उनु बरते सदी दे बरत वाला काड जोदा हुन दे उनु बरत दी चटला के काड देई दे ते नाल उनू अद्व नाल केंदेो सरदार जी तुसी बरते जरूर जाने मैं सिलेक्टड जा बंदे बरते लेके जाने ने उनू चेचे तौरते चटला के दिन देो तुसी लोक कानू काड बंडन वाले ओ अपने पुतां तीयां दे जदू व्याश अदी करो मेरी हत जोड के बेंती है एक काड पहला लेा के दसमें पाथशा गुरू गोविंसिंग महराज नू गुरू गुरू गुरंसेफ दे चरना जरूर देो एन्नी गल जरूर के ओ कलगियां बाले ओ तो चार-चार पुत्रा ना प्योसी एक कभी पुत्त वियाया नहीं अद तेरे दित्ते यसी ब्यान लगे हैं हे गुरू गोविंसे महराज मेरे पुत्त दी वरत्ते जरूर जायो कल गी तर पाथशा नू सद्दे हो जरूर मेरा विश्वाश है अपने पामे एना अखानल वेखना सकीए पर अपने पुत्त दी वरत्ते गुरू नू सद्दे हो दसमें पाथशा जरूर हाजर होनगे ते जे दे कार्ज वेचे दसमें पाथशा हाजर हो जाए ना उदे पुत्तां ती यां दे कदे डाइवोस होय नहीं सकते उन्हाँ पुत्तां तीयां दे कदे चगड़े नहीं पैसागे आउ अपने दिते हुए पुत्तर तीयां दसमें पाथशादी बक्षिश है हर कार्ज वेची गुरूनु सदी ए एक वर दसमें पाथशादी चर्नांदा ते हंतरो गज के प्यारनल कौफिर समापती है मिल के प्यारनल गुरू दी वडियाई करिये कोई रसना बंजी ना रवे अज पाथशादा जदों सुवेरे दरवार सहथ तों हुकम आया न मैं पहला बेठा सोचदा सी इस सचे पाथशादी ने अपने दो पतरकल शहीद करवाए ने एक अलगी तर पाथशाद अज सनु की हुकम है ते सच खंड शिरी दरवार सहथ तों शिरी गुरू गरन सह्माहराज बोले गुर पूरा पेटेओ बडपागी मने बहा परगासा कोई न पौँचन हारा दुज्जा अपने साहिव का परवासा ते अगली पंग्तियाई अपने सतगुर के बलेहार है महराज की मिलेगा सनु फिर जैसी गुरू तों कुरवान जाईए सेब ने क्या गुरू तों बलेहार जाई ते तेनु पता की मिलने अग ए सुख पाच्छे सुख सहजा कर आनंद हमारे आओ इस सब को इसानु मिलेगा पर अप मिलके पे हरनल किये सारे ऐसे गुर को वल बल जाईए आप मुकत मुहितारे ऐसे गुर को वल बल जाईए आप मुकत मुहितारे ऐसे गुर को वल जाईए आप मुकत मुहितारे ऐसे गुर को वल बल जाईए आप मुकत मुहितारे ऐसे गुरका। वल्मल जाईये ऐसे गुरका। भिखना हों तो ड़ा प्यार किनना गुरी गोवन से महराें। गज के प्यार नल को ऐसे गुर काँ बल जाईए ऐसे गुर काँ बल जाईए ऐसे गुर का तन सीरी गुरु गोविंद सिंग जी तन सीरी गुरु गोविंद सिंग जी तनसीरी गुरु गोविंद संगदी तनसीरी गुरु गोविंद संगदी तनसीरी गुरु गोविंद संगदी तनसिरी गुरू ऐसे गुर का अलबल जाई है ऐसे गुर का अलबल जाई है गुर का अलबल जाई है ऐसे गुर का अलबल जाई है आप मुकत मुहतारे ऐसे गुर का अलबल जाई है आप मुकत मुहतारे ऐसे गुर का अलबल जाई है सत्गुरु किर्पा कर्म तोड़ी सारे अदिहाद